हुआ महर्ण हम डिसकस करघें पोल जी का टींग का इंगा डिमांड का वह दो फुरम है आपकी worker a फ़ुरम है आपकी फुरम भी हैं माहलो इसकी फिर्ल यूणिट टूल मतलब मार्किट शेयर भटा होता है यह मिह सबरेखिय। कलब वालु मोडल से एक फुरम और हम ने क्या किया मालों इन दोनों का output न एंड़िंग मानलों दोनों का ये रहे यह प्राइश पर बैच रहे हो कोई नहीं माने की चलते हैं एस ने क्या है एक हम है इसने देखो यह प्राइस कम किया अब इनके प्राइस ऐसे मान रहा हूं मैं कि यहां से चले हैं यह दोनों प्राइस इसका मैं मान के चल रहा हूं इसने प्राइस कम किया यह भी उसी देन से आपके प्राइस कम करने लग रहे हैं कर रहे है कर रहे हैं कर रहे हैं प्र इसने प्राइसिज कम कये इसनी फिर सो रहा गे फिर सो रही जितना चैंज उसने ओतना उसने किए तो यह किया एक लिमित तथा प्राइज बता इलस्टिक टिमान इलस्टिक प्रद्ब्थी पिशिगन निगा और आप देखो क्या हुआ अब मैंने क्या कर यह आपके a from ने prices कम किये b from ने भी prices कम किये पहला के ए फिर से prices कम किये बी ने फिर से prices कम कर दिये market share रहेगा due to क्योंकि same आपका result आरही सेम चीज़े हो रही है तो आपका market share आपका same रहने वाल यहां तक clear है ठीक है अब क्या होई आफ रहो हमने प्राइसिज को इन्गरीज कर दिया एक और चीज एड कर लेता हूँ है Elasticity यहां पर क्या है Enelastic Inelastic है यहां पर क्या आप की inelastic है यहां पर B आपके क्या इसने प्राइसे को बढ़ा दिया कि क्या करेगी बी प्राइस को नहीं बढ़ाएगी कॉंस्टेंट रख रही है क्या रखेगी रखेगी इसने प्राइस बढ़े तो आप लाउप डिमांड भी पढ़ रख रहा है बताओ क्या हुआ कि दर से कस्टमर शिप्ट होंगे एक शिप्ट एसे शिप्ट होकर बीपर चले जाएंगे तो यहां पर क्या है इसका भी का मार्केट ऐन आ यह दाऊब जाए गा और आपका कम हो जाएगा ठीक है और यह क्या होगा को फ्राइस कमकर 살아ilik क्रम करने से लさ WAS वड्लाने से , नुक्सान हो गया है न आपने क्या दिखा कि जब फॉर्म अपने प्रासिस कम कर रही है तो दूसरी सात में कम कर रही है जब सात में कम कर रही है है तो क्या होता है उनका मार्केट शेर षएみ SHORE रह जाता है तो डिमांड आपकी तो कि Inelastic हो गई। और दूसरी जैसे किसी फ्रम प्राइश को बढ़ाया दूसरी नहीं बढ़ाएगी तो आपका क्या होगा अपर सब्सक्राइब और उसे क्या होगा उसको सब्सक्राइब समाच लिया। MJ दोनों में ऐसा लग़ा सिमिलेरिसी चीजी है स्टेट नहीं बनता यह दोनों सेम तरीके शी रही है इस ने इसने गम किया इसने भी कम कर दिया इस ने संद्ध गॉट सबसे कर दिया यह अपने शिद्य आ गया इसको क्या फिर्क पर्द इस बसी अब से चला कर eco क्या यहां पर प्राइस तो जो मुवमेंट मैच कर रही है ना अब यह देखो अलग रहे डारी दर जा रही यह बढ़ता जा रहे है यहां पर क्या है प्राइस मुवमेंट आपके मैच कर रहे हैं और यहां पर आपका क्या है प्राइस मुवमेंट आपके मैच नहीं कर रहे है यहां पर आपके मैश कर रहे और यह जो चीज बनी है इसको बोला गया किंकर डिमांड कर और किंकर और किस वज़े से बनाया क्योंकि इसने दूसरे को फोल नहीं किया यह वाला पाट इलास्टिक यह पता होना चाहिए जब प्राइस मुवमेंट मैच कर रहे हैं तो आपके ड बहुत आसांज और बहुत इंपोर्टेंट आपका है बहुत पच्छे नहीं समझ पाते कि इसको किंकर डिमांड कर क्यों बोलते हैं फर्स्टिंग आपने पढ़ा कि दो फर्म में पहले प्राइस कम कर रहे तो दूसरी करेगी अपना मार्केट शेर कोई नहीं गवाना चाह प्राइस मुमेंट आपका मेंस नहीं कर रहे यह आपका क्या हाँ इनलास्टी खीक है बता रहा हूं इस मिंदर को क्या आजम संथा किंकर डिमांड का वह इस अजमस के बैसे पर फर्स्ट इफ वन फंप्रेडियूस रिडियूस इस प्राइस अधर फंबिल आल्सो रिडूस नहीं करेगी सुन लो इस सब क्यूस्स के बैसे आपको एग्जाम में एजटीज मिल नहीं होती जी ठीक है देर इस एन एस्टिबिलिस्ट प्रिवेलिंग प्राइस जो परसलित प्राइस जैना वो दी हुई आपको कि वह आपके पास निरदार्यती यह सल रही होती है दा मा डूसरी से tussen रहां करेगी दूसरी से कम नहीं किया किया क्या होगा दूसरी ने बढ़ाया पर इस आपकी फिर्म नहीं बढ़ाईग है अब यहां पर रहां पदाओ उसने विक्स कर लिए अपने क्या आपbit कि अब बढ़ारे हमने आप यहां पर रुख गए हमारा कोई से चरने आप बढ़ाते रहे ठीक है हो गेना रिजी ती कि आप अपना करते हैं अच्छा और सुनिये यह इसमें और क्या है और क्या करना चाहते हैं यह थोड़ी करना तकली हो जाती हो तो आज बने अब इसा अब इसमेर को जो कराना था हुई था यह यह क्यूस्टन आपके पार डिटेमिनेशन आप मोनोपोली प्राइश एंड आउट पूट अलजेब्रिक सोलुएशन मोनोपोली की है आपका क्वांटिटी दीए आपने मैंने आपको इपर कराया अधिक आप कर पाते हैं इन तुम आपके पास आई हैंड़ माइनस 0.2 पी ठीक है और यह तो आपको वह गया दिमांड फंक्शन ठीक है ऐसे क्यूशन मिलेका बिलकुल एज़िटी ठीक है दिमांड फंक्शन यह आपके पास प्राइस फंक्शन दिया हुआ है अच्छा अच्छा पी इस इकल टू हाँ अच्छा टीशी इकल टू 50 प्लस में 20 क्यू प्लस में क्यू स्केल यह आपके पास गीव है आगे क्या पांगता है मैंड पी फाइंड तो दा प्रोफित मैक्सिमाइजिंग आप्पूट एंप्राइस बताएँ मेरे को आपको कोई भी पूछे न कोई भी आपकी कंडिशन फो प्रॉपित मैक्सिमाइजिंग कंडिशन फो याद रहे कंडिशन आपकी सेम करनी आपने MR एक्वल टू यह कोई भी आपका मार्गे स्ट्रेक्शर ओ आपको यह लिख देना है MR एक्वल टू यही आपके एक optimization की condition है profit maximization की condition है अब आपके पास यह given है demand function है यह price function यह दे रखा है और total cost आपके यह दे रखिए है ठीक है हमें क्या प्रूव करना है हमें क्या प्रूव करना है mc equal to किसी भी की आजाए optimization करें आपको क्या प्रूव कर देना आपको दीख रहा है यहां पर कर सकते हो आप शोल कर आया है मैंने कर सकते हो आप याद नहीं है मैंने आपको एक बात बताया था मैंने बताया था माईल जो कोस्ट होती है आपकी वह क्या होती है is first derivative याद है ओब टोटल तो इस आपके तक है कि मार्जन आजै आज traced हमें क्या चाहिए रिवेणिये चाहिए रिवन्यू कम टोप्लाइक आजाए का ना क्या प्र उसका निकाल लूज सो हाँ आपक पर प्लाइस फंक्षन है हमें क्या निकालना है total revenue निकालना है तोatल revenue हमें पता है total revenue is equal to p multiply q प्रवाइन करते हैं इसको मल्टिप्लाइ कर दो क्यों से यह क्या हो गया अगया अगया इसका फ़स्ट डेडिव निकाल तो माइनल आ जाए प्लीज आप खुद कीजिये मैं करा दूंगा तो ट्राइब कीजिया आने लग गये हैं अब इदर को सॉलुशन करते हैं हमारे पास यह गिवन डेटा है हम सबसे पहले निकाल लेती है क्याा और हम निकाल रते हैं खोuan को 예ल विर्थ टूंस के वे मारिणल कोष्ट आपके पर 50 है ठीक है अब देखिए इसका क्या हो गया जीरो इसका क्या आगया 20 और इसका क्या गया यह आगया नहीं क्योंकि एक की पावर माइनिस हो गही तो 2Q आगया तो यह क्या आपके पास यह आपके आगया मारिमनल कोस्ट इपल्टी प्लस में डूक्यु आप मैंनी कालने हमनी काल ला है marginal revenue क्योंकि हमें कंडिशन यह फुल्फिल करने है marginal cost is equal to marginal revenue marginal revenue calculate करते है हमारे पास data है हमारे पास यह given है क्या price function दिया हुआ 500-5q दिया हुआ 500-5q और जो आपका Q है अदब हमें पता है कि जो total revenue होता है इसको Q से multiply करो आ जाएगा ठीक है यह हमारा price ना और हमें पता है total revenue is equal to P multiply Q तो हमने क्या किया इसको multiply करदर Q से तो आपके पास आजाएगा 500-5q और इसकी multiply Q से और जब इसको आपने किया तो यह आए आपके पास 500q और 500q स्केर यह value आ गई तो यह आपका आगए total revenue और हमें पता है इससे अगर हमें आपके पास 500 और यह क्या है आपका 10q आया समय निकाल लिया ना 500 है इसको x की power 1 थी एक आगया multiply हो गया 1 आया 500 यह खतम हो गया and then 10 or q आगया और हमें आगे क्या प्रूब करना है mc equal to mr और mc क्या आया बताना एक बार 22q is equal to 10q यह value आगई ठीक है अब इसको solve कर लो जैसे आपके पास आगया जैसे आपके पास आगया ऐसे कर लो 480 आगये ना इसको पूरा करी के देखा लिए इसको ऐसे लिए आते हैं 2q minus में plus में is equal to minus में 20 यह आपके आगये 12q is equal to 480 तो q क्या है आपके पास क्यों क्या है आपके पास 40 unit पे आपका profit क्या होगा maximize होगा 40 unit पे क्या होगा आपका profit maximize होगा क्या बात कर रहे है producer की equilibrium की बात करें profit maximization की बात करें production function दे रहे तो इसको प्रूव कर दो आपको पता है कि MP जो होता है AP के maximum पर काटता है लेकिन गिरते वे और जो मारे रहे होता हो नीचे से काटता है यह हमें पता है और कहां पर AC के minimum पर काटता है तो हम यह प्रूव कर देंगे तो इसका मतलब कोस्ट minimum function आ जाएगा कि आपका minimum cost है हमें क्या चाहिए होता है हमें यह चाहिए होता है profit maximization और कोस्ट आपकी तो कोस्ट minimum इस तरीके से कर देंगे हमारे पास है कुछ चीज दे रहा है हम उसको हम सोल करते हैं और इससे आपको clear हो जाएगा हमारे पास यह है अब ही tc दे रखा है हमारे पास total cost यह दे रखा है 200 प्लस में 5q प्लस में 2q scale यह आपके पास एक function दे रहा है total cost function और आप से कोई यह पूछा है कि आप हमें यह पताइए कि आपका optimum level of output क्या होगा क्या पूछा गया आपसे optimum level of output पताइए कैसे निकालेंगे मैं आपको hint देता हूं hint में क्या है हमें पता है हमें क्या प्रूव करना हमें प्रूव करना है हमें पता है level of optimum level of output वह होगा जहां पर आपका ac or mc दूसरी के equal हो जाए यह तो clear है अब आपको पता है कि अगर आपको अब आप इसको सोल किजी करता होगे अब रिल्कुल आसान साइब कि रहा लिखले इसको टोटल कोस्ट रहा आप तो कल्कुलेट माईल कोस्ट और हाव तो कल्कुलेट यह बता दे कि हमने फिर्स्ट डेरिविटिव निकाला है अच्छा अब बता शागाँ मिन्यों निकाली अच्छा थीक है यह फिर्स्ट डेरिविटिव थीक है वरी गुट फोर थीक है आगे थे अमझ में आगे ठीक है आगे चलिए अच्छी निकाली अच्छाव अब जियन कोई आप एधिज कोस्त का पर्मोला होता है क्यो जो यह उन्हाद कोंड़ जढ़ कोई अब 10 अब पाट ए उच्छ की का खरो तो भूग खरो फो फो स्थटो खरो गोग्रे का स्थ्क निच दिवाई करना है कि निशाओी झाल है। कि तु तु M में आदेसे कि कल देकिर B इस की बेडियों आई कि हमारे पास 5 प्लस 4 क्यों इसी प्वाल गूट कर देंगे हम यह आपके जो ही आए कि जो प्लस 5 प्लस 2 क्यों गोगी है अभी हम यह 5 से 5 क्यों इसको हम कि सब्सक्राइब ले जाएंगे इसको लेक इसको पुर्को प्लस 5 प्लस 5 प्लस 5 प्लस 5 कि जो प्लस 5 प्लस 6 को हम यह लाएंगे जो तरिक तो ऐसे निकालना आप नहीं और इस तरह किसी निकल जाए बिल्कुल a c equal to mc कर दो याद रहे आपको नहीं चीजे पता है थोड़ी कला प्रेक्टिकल भी पता लगे कि a c mc a c equal हो जाएगा ठीक है